गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 19 पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग टीआईआर यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में चर्चा करेंगे। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने क्रिटिकल एंगल के बारे में पढ़ा था, आज इस लेक्चर में हम लोग टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, total internal reflection, total internal reflection इसको शॉर्ट में टीआईआर कहते हैं और इसको हिंदी में कहा गया पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है और ये कब होता है, इसको समझिए। मान लीजिए ये एक इंटरफेस है जो दो माध्यम को अलग कर रहा है, ऊपर में विरल माध्यम है, नीचे में सघन माध्यम है, ठीक है। लाइट जब रेरर, सॉरी, लाइट जब डेंसर मीडियम से किसमें जाता है, रेयरर मीडियम में, तो वो नॉर्मल से दूर भागता है। डेंसर मीडियम में आई का एक खास मान होता है थीटा सी। डेंसर मीडियम में आई का एक खास वैल्यू, जैसे देखो ये डेंसर है, है ना, और ये कौन सा मीडियम है, रेयरर। तो जब लाइट डेंसर से रेयरर जाता है तो ये तो नॉर्मल से दूर भागेगा। आई का वैल्यू बढ़ाते चलिए, आर का मान बढ़ते जाएगा। आई का वैल्यू बढ़ाते चलो, आर का मान बढ़ते जाएगा। आई का मान बढ़ाते बढ़ाते थीटा सी के बराबर कर दोगे तो आर का मान बढ़ते बढ़ते 90 के बराबर हो जाएगा। लेकिन आई का मान अगर थीटा सी से भी ज्यादा हो जाए, अगर आपतन कोण का मान अगर सघन माध्यम में यानी डेंसर मीडियम में आपतन कोण की वैल्यू, आई की वैल्यू थीटा सी से अधिक हो जाए तो, तो आर का तो, तो लाइट यहां पर क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट कर जाएगा। तो अगर आई का मान थीटा सी से अधिक होगा, डेंसर मीडियम में अगर आई की वैल्यू थीटा सी से अधिक होगी तो लाइट यहां पर क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट कर जाएगा। इसी फेनोमेना को हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। ये जो रिफ्लेक्शन है इसमें टोटल वर्ड क्यों लगा, इसको टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्यों कहते हैं? इंटरनल इसलिए कहते हैं क्योंकि लाइट जाना चाह रहा था डेंसर से किसमें, रेरर, लेकिन ये इसी मीडियम में रिफ्लेक्ट कर गया, तो इसलिए इसको इंटरनल कहते हैं। टोटल का मतलब होता है कि यहां पर जो परावर्तन हो रहा है इसमें टोटल का मतलब क्या हुआ, पूर्ण, मतलब लाइट की जो इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी नहीं घटती है। जितना इंटेंसिटी को हिंदी में क्या कहते हैं, तीव्रता। तो जितना इंटेंसिटी आने वाला लाइट का होता है उतना ही इंटेंसिटी परावर्तित किरण का होता है, यानी रिफ्लेक्टेड लाइट का होता है। यहां पर इंटेंसिटी थोड़ा सा भी घटता नहीं है। ये जो सरफेस है, ये सरफेस पर जैसे ही लाइट पड़ता है तो ये पूरा का पूरा लाइट क्या हो रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहा है। थोड़ा सा भी लाइट एब्जॉर्ब नहीं होता, अवशोषित नहीं होता। प्रकाश की थोड़ी सी भी मात्रा अवशोषित नहीं होती है, बल्कि जितना भी प्रकाश गया ये पूरा का पूरा प्रकाश क्या होता है, परावर्तित होता है। तो साधारण परावर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन में क्या फर्क है? मान लीजिए ये एक सतह है, ये एक सतह है, ये मान लीजिए लकड़ी का एक सतह है, वुडन सरफेस है, वुडन वुडन सरफेस है, इधर भी एयर है, इधर भी एयर है ना, तो यहाँ पर ऐसा डेंसर और रेयरर मीडियम नहीं है, बल्कि ये एक लकड़ी का सतह है और यहाँ पर भी एयर है, यहाँ पर भी एयर है। यहाँ से जैसे ही लाइट जाएगा इस सरफेस पर, लाइट रिफ्लेक्ट करेगा, परावर्तित तो होगा, होता है कि नहीं? आपके रूम में बहुत सारा सामान रखा हुआ है, जब बल्ब आप जलाते हो तो वो बल्ब का लाइट सारे सामान पे पड़ता है और वहाँ से रिफ्लेक्शन होता है। पर ये जो रिफ्लेक्शन है ये बिल्कुल साधारण परावर्तन है, ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन है। क्यों इसको साधारण परावर्तन कह रहे हैं? क्योंकि इस तरह के परावर्तन में जो परावर्तित प्रकाश है इसकी तीव्रता कम होती है आने वाली लाइट की इंटेंसिटी से। यानी ये अगर 100% इंटेंसिटी है, इंसिडेंट लाइट की अगर इंटेंसिटी 100% है तो रिफ्लेक्टेड लाइट की इंटेंसिटी 80%, 20% कहाँ हो गया? एब्जॉर्ब हो गया, अवशोषित हो गया। लेकिन पूर्ण आंतरिक परावर्तन में जितना इंटेंसिटी आने वाला लाइट का है उतना ही इंटेंसिटी जाने वाले लाइट का है। यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन में परावर्तित प्रकाश की तीव्रता आपतित प्रकाश के बराबर होती है, रिफ्लेक्टेड लाइट की इंटेंसिटी इंसिडेंट लाइट के बराबर होती है। परंतु साधारण परावर्तन में यानी ऑर्डिनरी या सिंपल रिफ्लेक्शन में क्या होता है, रिफ्लेक्टेड लाइट का इंटेंसिटी इंसिडेंट लाइट के इंटेंसिटी से थोड़ा कम होता है, क्योंकि लाइट का कुछ पार्ट सरफेस के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। ठीक है, तो ये हुआ आपका क्रिटिकल। अगर आई का वैल्यू क्रिटिकल एंगल से कम होगा तो आर का वैल्यू 90 से कम होगा। अगर आई का वैल्यू थीटा सी के बराबर होगा तो आर का वैल्यू 90 के बराबर होगा। अगर आई का मान थीटा सी से अधिक होगा तो फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। और ये सारा किसमें होता है? डेंसर मीडियम में होता है। इसको एक बार हिंदी मीडियम में बोलते हैं। सघन माध्यम में अगर आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से कम होगा तो अपवर्तन कोण 90 से कम होगा। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस का मान क्रांतिक कोण के बराबर होगा तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 होगा। अगर आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होगा, सघन माध्यम में जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होता है तब वहाँ पर प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। In the denser medium if angle of incidence becomes greater than critical angle then total internal reflection takes place. तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है? एक घटना है जो केवल सघन माध्यम में घटित होती है और वह तब घटित होती है जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होता है। सघन माध्यम में यह घटना घटित होती है। ये जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन है ये एक फेनोमेना है, घटना है, और ये तब घटित होती है जब सघन माध्यम में आपतन कोण का मान किससे अधिक हो जाए? क्रिटिकल एंगल से अधिक हो जाए, तब ये फेनोमेना होता है। ठीक है, और इस फेनोमेना में जो परावर्तित प्रकाश है इसकी तीव्रता आपतित प्रकाश के बराबर होती है। इसीलिए प्रकाश जब, प्रकाश जब यहाँ से परावर्तित होकर आपके आँख पर पड़ता है तो आपको यह सतह बहुत ज्यादा चमचमाता हुआ मालूम पड़ता है, चमकता हुआ मालूम पड़ता है। यह सतह क्यों अधिक चमकता हुआ मालूम पड़ता है? क्योंकि जो लाइट आ रहा है आपके आँख पर, इस सतह से परावर्तित होकर लाइट जब आपके आँख पर आता है तो यह सतह बहुत ज़्यादा चमकता हुआ प्रतीत होता है, ब्राइट प्रतीत होता है। क्यों? क्योंकि जो लाइट आपके आँख पर आ रहा है उसका इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा है। जब आप घर में कोई सामान देखते हो तो वह बहुत ज़्यादा चमकता हुआ नहीं मालूम पड़ता है। उसका कारण है कि उस सामान पर जब लाइट पड़कर आपके आँख पर जाता है, जैसे घर में कोई सामान है, इसको समझिए, ये आपका अलमारी है, ठीक है, अलमारी है, this is your अलमीरा, अलमारी है, अलमीरा। यहाँ पर बल्ब है, यहाँ से जब लाइट निकलकर इस अलमारी पर पड़ता है और यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर जब आपके आँख पे पड़ता है तो यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन हो रहा है ये बिल्कुल साधारण परावर्तन है, ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन है, ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन है। क्यों है ये साधारण परावर्तन? क्योंकि यहाँ पर ये कौन सा मीडियम है? एयर, ये भी एयर। ऐसा तो नहीं है कि लाइट डेंसर से रेयरर में जा रहा है, आई का वैल्यू थीटा सी से अधिक है। यहाँ पर लाइट किसी भी एंगल पर आएगा, नॉर्मल लाइन से किसी भी एंगल पर लाइट आएगा तो ये रिफ्लेक्ट करेगा ही करेगा, है ना। तो ये ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन है। यहाँ पर जो भी लाइट आपकी आँखों पर आ रहा है उसकी इंटेंसिटी कम है। आने वाले लाइट की इंटेंसिटी अगर 100% माने तो जो परावर्तित किरण है उसकी तीव्रता 80% मान लेते हैं। 20% प्रकाश यहाँ इस सतह के द्वारा क्या हो गया, अवशोषित हो गया। लेकिन इसीलिए ये सरफेस आपको चमकता हुआ मालूम नहीं पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर आपको ये सतह चमकता हुआ मालूम पड़ेगा क्योंकि परावर्तित प्रकाश की तीव्रता आपतित प्रकाश के बराबर है। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हमेशा डेंसर मीडियम में होता है और जिस सरफेस पर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है वो सरफेस आपको बहुत ज्यादा चमकदार यानी चमकता हुआ मालूम पड़ता है, ठीक है। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ये ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन से किस प्रकार डिफरेंट है? तो ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन में परावर्तित प्रकाश की तीव्रता आपतित प्रकाश से जहाँ कम होती है, वहीं पूर्ण आंतरिक परावर्तन में परावर्तित प्रकाश की तीव्रता आपतित प्रकाश के बराबर होती है। चलिए हम लोग अगले वीडियो लेक्चर में पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कुछ अनुप्रयोग पढ़ेंगे। We will study about the application of total internal reflection. पूर्ण आंतरिक परावर्तन के तीन अनुप्रयोग हैं, तीनों का हम नाम लिखते हैं, इसके बारे में अगले वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। Applications of total internal reflection, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अनुप्रयोग।
तो इसका तीन एप्लीकेशन है। पहला है ऑप्टिकल फाइबर, प्रकाशिक तंतु, एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा है मिराज यानी मरीचिका। रेगिस्तान में, रेगिस्तान को इंग्लिश में बोलते हैं डेजर्ट। तो रेगिस्तान में क्या होता है, जब भी कोई व्यक्ति दूर स्थित किसी पेड़ को देखता है तो उसको पेड़ के नीचे पानी होने का भ्रम होता है। इसी भ्रम को हम लोग मरीचिका कहते हैं। ये भ्रम आपको हाईवे पर भी होता है। जब आप मोटरसाइकिल से या कार से आप हाईवे पर चल रहे हैं और काफ़ी तेज धूप है, गर्मी का टाइम है, तो आपको बहुत दूर पर सड़क भींगा हुआ मालूम पड़ता है। वहां पर या गड्ढा हो अगर सड़क में तो लगता है कि वो गड्ढा पानी से भरा हुआ है, तो ये भ्रम होता है पानी होने का। लेकिन जब हम पास जाकर देखते हैं तो वहां पर ऐसा कोई पानी नहीं होता। तो इसी भ्रम को हम मरीचिका कहते हैं। यह भ्रम क्यों होता है? टीआईआर के कारण होता है। तीसरा है ब्रिलियंस ऑफ डायमंड, हीरे का चमकना। तो हीरा जो इतना चमचमाता है, क्यों चमचमाता है? हीरा में बहुत ज्यादा चमक होता है। हीरा पर जैसे ही लाइट पड़ता है तो वो बहुत ज्यादा शाइन करता हुआ लगता है। ब्रिलियंस का मतलब होता है चमकना। तो हीरा इतना चमचमाता क्यों है? इसका भी कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। हीरा अंधेरे में नहीं चमचमाता है, जबकि हीरा पर लाइट पड़ता है तब वह चमकता हुआ मालूम पड़ता है। तो इस तीनों का कारण जो है वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। इस तीनों के बारे में हम लोग अगले वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। धन्यवाद।